ये देखिए, ये अच्छे से मिक्स हो गया है। ये देखिए, ये हमें इतना गाढ़ा चाहिए होगा। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका cartdue kitchen में। मेरा नाम है मनीषा। आज हम बनाएँगे kalakand. kalakand इंडिया की बहुत ही फ़ेमस डिश है और काफ़ी लोगों की तो यह फेवरेट डिश भी है। इसको बनाने के लिए आज हम कुछ ही इंग्रेडिएंट्स का यूज़ करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। लेकिन रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारे वीडियो को यूट्यूब पे देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे पेज को फॉलो करें। तो चलिए शुरू करते हैं kalakand बनाना। kalakand बनाने के लिए मैंने यहाँ पर आधा लीटर फुल फैट दूध लिया है। अब हम इसको कढ़ाई में डालेंगे और इसमें अच्छे से बॉईल आने देंगे। ये देखिए, दूध में उबाला आ गया है। अब हम फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और इसको इस तरह से चलाते हुए पकाएँगे। इसको हमें थोड़ी थोड़ी देर में चलाते रहना है। इसमें तला बिल्कुल भी नहीं लगना चाहिए, नहीं तो जले की स्मेल आती है, जो खाने में भी अच्छी नहीं लगती है और वो जाती भी नहीं है। इस दूध को हमें तब तक पकाना है जब तक ये पक के आधा ना रह जाए। ये जो साइड्स में मलाई आती है, इसको हमें लगातार उतारते रहना है, इसको छोड़ना नहीं है और इसमें मिक्स करते जाएँगे। जब तक ये दूध गाढ़ा हो रहा है, हम अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ़। अब हम आधा लीटर दूध और लेंगे, इसको मैं पैन में डालूँगी और इसको बॉईल आने तक हम उबलने देंगे। ये भी मैंने फुल क्रीम दूध लिया है, अब हम इस दूध में उबाला आने देंगे। ये दूध में अच्छे से उबाला आ गया है, अब हम गैस की फ्लेम को लो करेंगे और इसको फाड़कर इसका पनीर बनाएँगे। दूध को फाड़ने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है एक नींबू का रस। इसमें हम इतना ही पानी मिलाएँगे, जितना नींबू हमने लिया है उतना ही हमें पानी मिलाना है। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और अब इसको थोड़ा थोड़ा करके हम दूध में मिलाएँगे। हमें एक साथ नहीं मिलाना है, इसको थोड़ा थोड़ा करके मिलाना है और इसको चलाते जाना है। ये मैं थोड़ा सा और मिला रही हूँ इसमें, फिर से इसको चलाएँगे। ये थोड़ा सा बॉईल होगा और ये फटने लग जाएगा। ये देखिए, दूध फटने लग गया है। अब हम इसको इसी तरह से लगातार चलाते रहेंगे और ये जो बाकी बचा हुआ लेमन सिरप है, इसको भी इसमें मिला देंगे। इसको अब हमें लगातार चलाना है, इससे दूध और पानी दोनों अलग अलग हो जाएँगे और हमें परफेक्ट छेना मिल जाएगा। ये देखिए, छेना और पानी दोनों अच्छे से अलग अलग हो गए हैं। अब हम इनको बॉल में निकालकर सेपरेट कर लेते हैं। छेने को सेपरेट करने के लिए मैं इस तरह की छन्नी का यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो कपड़ा भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसको इसमें डालेंगे। अब मैं इस छेने में थोड़ा सा साफ़ पानी डालूँगी ऊपर से।
साफ पानी डालने से इसमें जो हमने नींबू डाला था उसकी खटास चली जाती है। ये देखिए, छेना और पानी दोनों अच्छे से अलग-अलग हो गए हैं। ये देखिए, आपको पनीर दिख रहा है ये अच्छे से। ध्यान रखिएगा, ये जो पानी बचा है इसको हमें फेंकना नहीं है, इसको हम आटा गूंदते समय या फिर सब्जी की ग्रेवी बनाते समय यूज कर सकते हैं। अब हम इसको पानी निकलने के लिए छोड़ देते हैं और चलते हैं गैस की तरफ। दूध को चेक कर लेते हैं जो हमने गाढ़ा होने के लिए छोड़ा था। अब मैं इसमें मिलाऊंगी वन फोर्थ कप चीनी। चीनी को आप अपने टेस्ट के अनुसार कम या ज्यादा कर सकते हैं। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और चीनी को पूरा घुलने देंगे। ये देखिए, चीनी अच्छे से घुल गई है। अब मैं इसमें छेना मिलाऊंगी। ये छेने में से पानी पूरी तरह से निकल गया था। अगर आपके छेने में पानी बचता है तो आप उसको हाथों से निचोड़कर निकाल लें। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए, ये अच्छे से मिक्स हो गया है। ये देखिए, ये हमें इतना गाढ़ा चाहिए होगा। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसको सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। ये kalakand को मैंने सर्विंग प्लेट में निकाल लिया है। अब मैं इसको कुछ पिस्ते से गार्निश कर दूंगी। आप चाहें कोई भी ड्राई फ्रूट अपना यूज कर सकते हैं। kalakand वैसे इसी फॉर्म में होता है। आप चाहें तो इसे फ्रिज में दो घंटे के लिए ठंडा करके इसके पीसेस भी कट कर सकते हैं। इसको बनाने में मुझे लगभग तीस से पैंतीस मिनट का टाइम लगा है। ये देखिए, इसमें कितना सुंदर कलर आया है और ये खाने में भी बहुत टेस्टी बना है। आप इसको व्रत में भी खा सकते हैं। आप ये रेसिपी जरूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे वीडियो को यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप ये फेसबुक पे देख रहे हैं तो प्लीज हमारे पेज को फॉलो करें। तो चलिए अब मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसी ही एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.